Hello Friends! अब पैसा कमाते तो बहुत हैं पर बचा नहीं पातें बचाते भी हैं लेकिन वो घ्रो नहीं कर पाता तो ऐसा क्या करें कि मेरा पैसा बचे भी और ग्रो भी करें तो मैं आमीत पालीवाल स्वागत करता हूँ आज के हमारे शो में जहां हम आपको गाइड करेंगे Money Management and Financial Planning एक आम आदमी को पैसा कहां कैसे और कब डालना चाहिए कि उसका पैसा ग्रो करें, उस शौट टम नीड भी पूरी हो, लॉंग टम टार्गेट भी अचीव करें Money Management, पैसा कहां डालें, कब डालें, कैसे डालें, इंशॉरंस खरी दें, या बैंक में ही रखें, शौट टम नीड वाले प्रोड़क्त खरी दें या लॉंग टम वेल्ज क्रेशन वाले प्रोड़क्त लें, कंवर्वेटिक पोर्टफोलियो बनाई या अग्रेसिव पोर्ट जो केवल एक प्रोफेशनल ही एडवाईज कर सकता है, और मेडिकल नीड वी गो टुटर, हम अपने बच्चों अच्छे टीचर के पास बेज़े क्योंकि वो बहतर पड़ा सकता है, इवन फोर ए हेर कट भी गो तो प्रोफेशनल बार बार, बाल कटाने तक के लिए हम प्र फानेंशल प्लानिग, इस ट्रॉंगली रेकोमेंट यू तो प्रोफेशनल फानेंशल अडवाईजर फोर यूर फानेंशल नीड अबात करते हैं, कॉमन आइडल अलोकेशन के कि पैसे को किस तरह से पाप करना चाहिए, इवी रेकोमेंट पीपल तू स्पिल टू प्योर मन अगर मुझे कुछ हुआ, तो मेरी फैमिली को क्या मिलेगा, तो वी शुद हागा गुद लाइफ इंशॉर्स फॉलसी, दूसरा है, एमर्जंसी नीड, एक जम से नीड आ गई, फानेंशल एमर्जंसी आ गई, नौकरी चले गई, मेडिकल एमर्जंसी है, तो मेरी शॉट ट करते हैं कि split up your money into three parts, आपने पैसे के तीन हिस्से कीजे, तीन किस परतिशफ से आप रिस्क मिनेजमेंट बाले प्रोड़क्त लीजे, 33% से आप शॉट टर्म नीड, बेंक, FD, बॉर्ड, गोल्ड, यह ले सकते हैं, और रेस 33% पार्किन, स्टॉक मार्केट, मुचल पंड, real estate, all these kind of growth-oriented instrument. अभी बात करते हैं, investment thumb rule की, लोग अकसर बूछते कि कितना रुपय आप करूँ, तो हम ये common thumb rule की बात कर रहे हैं कि whatever the income you're having, split up your money, 20% पैसे को आप invest करना शुरू कीजे, यदि आपकी salary 25,000 है, तो 5,000 रुपय पाक कीजे, अगर आपकी salary 1,000,000 रुपय, तो 20,000 रुपय इंवस्ट कीजे, कल को अगर आपका salary बढ़के 5,000,000 रुपय महीना हो जाता है, तो 5,000,000 रुपय में से 20% यानी 1,000,000 रुपय डालिए, दूसरा thumb rule होता है risk management, risk management मेरा होना कितना चाहिए, we recommend 16 times of annual income, अगर आपकी salary 1,000,000 रुपय महीना है, सीरा-सीरा 2 करोड का insurance हो चाहिए, जो contingency के टाइम पर आपकी मदद करें, and the last one, growth allocation, 100 minus your age is equal to your risk carrying capacity, इचना पैसा आप growth oriented instrument में जहां पर रिस्क भी ले सकते हैं, real estate stock market में डालें, इन चारों को एक एक करके explain करें कि क्यो ऐसा है, सबसे बहले risk management की बात आती है, मां लिजे मेरी salary 1,000,000 रुपय है, और मै अगर इस दो करोड रुपय को कुछ ना करें कि इमीजेट पैंशन प्लान ले ले ले, या बैंक में FD करा दें, तो 6% पर आनम के हिसाब से मेरी फैमिली को 1,000,000 रुपय महिना मिलता रहेगा, यानि मेरे जीते जी घर में 1,000,000 रुपय रहा था, मेरे बाद भी मेरे गर मे 1,000,000 रुपय आता रहेगा, same lifestyle will maintain, but while taking insurance policy, you must ensure कि आपकी insurance policy में, life insurance के इलावे इलावा, disability or disease coverage भी हो, क्योंकि अकसर हमने ऐसा देखा है, अगर आप मर गए, तो insurance company claim देगी, but sometime it happens कि accident हुआ, दोनों हाथ चलेगे, दोनों आखे चलेगी, आप कमा भी नी सकते हो, और insurance company claim नहीं देती, and the last, आपकी policy के अंदर, critical illness coverage भी होना ची, ताकि अगर मेरी kidney fail हो, ये bypass surgery की पड़े, तो भी मेरी insurance policy मुझे पैसा दे, इस संपूर्न सुरक्षा प्लान इसा बोलत है, 4D protection plan, इसके लिए अलड़ी हमने एक वीडियो बना के YouTube पे डाला है, आप simply Amit Paliwalwal term plan के नाम से भी स अगर मैं बात करो, तो हम में रेक्मेंड करते हैं, ये emergency need, 12 गुना of monthly income आपके पास एक backup रहना चाहिए, economy में recession आ गया, मेरा नौकरी चला गया, road accident हो गया, medical name के पैसे company ने दे दी, लेकिन 6 महीने का better rest है, घर में एक दम से maintenance कराने की जुरत पड़ गी, इस हम वो short term needs है, जो क होता है कि कभी-कभी short term need भी तो होती है, हर साल अप्रेल में बच्चों की स्कूल की फीज बरनी है, अब business में तो दीवाली पे bonus बाटना है, insurance premium बरना है, हर दो साल के बाद एक बड़े vacation पर जाना है, जो short term need के लिए आप प्रोविजनिंग करते हैं, हर महीना कुछ ना कुछ पैसा डालते हैं, तो एक्चल में आपकी emergency need को भी पूरा करता है, Simon Dunsley आपकी short term need भी उससे complete हो जाती है, short term और contingency के products कि अगर मैं बात करूं, तो उसके लिए simply अपना पैसा बेंक अकाउंट में रख सकते हैं, FD करा लो, ID करा लो, यह आप liquid fund भी ले सकते हैं, यह भी mutual funds होत है, जिसमें पैसा कभी भी डाल सकते हैं, कभी भी निकाल सकते हैं, और जो real gold price appreciation होता है, वही आपको मिलता है, आप 500,000 उपर महीने से भी शुरुआत कर सकते हैं, इसके लिए अलड़ी हमने एक video YouTube पे डाला है, आपको लिंक यहां, description में मिल जागा, यहां भी लिका है, Amit Pali इवाल gold price के नाम से भी सर्च करेंगे, तो आपको मिल जाएगा, अभी मैं बात करो, long term wealth creation की, मैंने कहा था, 100 minus your age is equal to your risk carrying capacity, होता कहा है कि, यह चार लोगों की मैंने बात की है, A, B, C, D, 25, 30, 35, 40 साल, इनकी अलग अलग उमर है, अब होता कहा है कि, देख करके लग रहा है कि, जितनी जल्दी आप शिरू करते हैं, उतर असान होता है आपके लिए wealth creation के target पर पुछना, चारो का target एक है, बस एक में जल्दी शिरू किया, एक में लेट शिरू किया, दोनों के लिए सीडी चड़ना, असान और मुश्किल हो जाता है, और दूसरी बात, अगर by the way हम गिरे मेरा loss हुआ, तो मेरे पास एक sufficient time होता है, हमने अकसर देखा है, initial stage, 25 साल, 30 साल जा risk carrying capacity होती है, वहाँ पर लोग risk नहीं लेते, क्योंकि उनको risk, ये सब product के बारे में मालूम ही नहीं होता, wealth creation, share market, mutual fund, अब हुमन 40-45 के बाद जाके share market और mutual fund की समझ आती है, और तब तक आपका risk carrying capacity खतम हो जाता है, तो quality asset class, you can park your money, मैंने तीन इंस्ट्रुमेंट बताये थे, 33 से इंचौरोंस प्रोड़क खरीडने है, 33 से शौ्टरम नीडवाले, without lock-in प्रोड़क खरीडने है, rest 33%, आप उसको share market में पाक कर सकते है, you can park this money into real estate, you can park this money into gold, अच्छी quality के अच्छे shares ले सकत और gold भी partially, आप इसको asset class समझ सते हैं, जहाँ पर long term में wealth creation होगा, मेरा child education, retirement solution, dream life, इस अब को, मैं यहां से प्लान कर सकता हूँ, लोग अकसर बोलते हैं, sir, share budget में तो loss हो जाता है, अमने तो share budget में प्रोफिट बनते देखा नहीं, जब जब share budget में पैसा डाला हमारा loss हुआ, 40 साल के track record कुमें रख रहा हूँ, Bombay Stock Exchange, BSC 30, जिसे अब Sensex के नाम से जानते हैं, 1979 में 100 रुपे का शिरू हुआ था, आज जून 2020 की बात करूं, 32 गरेटा, 16 प्रतिशत सालाना growth, Reliance Nippon Growth Fund की बात करूं, 1995 में 10 रुपे का आया था, अज 1000 रुपे का है, एक करोड हो गया, 20 प् फोकस डिक्टिविटी फंड की बात करूं, 15 साल होगे लाँच हुए, 15 साल पहले 10 रुपे का आया था, अज 140 रुपे का, 15 साल में पैसा 15 गुना हो गया, आप ध्यान से रेखेंगे तो इन तीनों में आपको 16, 20, 20 प्रतिशत का रिटन मिला है, तो long term में शेर बजार ने प प्रोविजनिंग नहीं करते हैं, 6 महीने, 12 मीने, 18 मीने या एमर्जनसी में आने वाले खर्चे, उनको मजबूरी में अपनी इंशॉरंस फोलिशी से रेंटर करनी पड़ती है, तो इसलिए हम बोलते हैं, इसलिए हम बोलते हैं कि पैसे के तीन पार्ट कीजे, कम डाले, ज् पच्छी साल की बात करूं, तो शेर मार्केट में ये लेवल के रिटन्स बने हैं, लोगों का पैसा 15 साल में 15 गुना हुआ है, और 25 साल में 100 गुना हुआ है, अगर केवल 20-30 साल आना ग्रोफ आती है, तो आपका एक मुष्टरकम, one time money, if you park 1 lakh रुपीस, next 15 year, it may grow 15 lakh रुपी और ये पिछले 15 से 25 साल में हुआ है, और अगर मैं केवल 5000 रुपी महिने का future calculation लेता हूँ, जब 5000 रुपीस बना मन्तली बेसिस अगर आप हर महिने डालें, और 15 प्रतिशत का सालाना रिटना है, तो आपका पैसा करीब-करीब 6,60,70,000 की रिंज में जमा हो जाएगा, तो again, जो भी आप बचत करते हैं, उसका 33% यहां डालना शुरू कीजिए, और wealth creation in EMI, हम car EMI में खरीते हैं, हम घर EMI में खरीते हैं, बहुत सारे small gadgets, even mobile तक EMI में खरीते हैं, तो why not wealth creation in monthly EMI, yes, wealth can also be created in monthly EMI, हर महिने discipline के साथ 2,000, 5,000, 10,000 रुप महिना डालिए, उसको mutual fund या अच्छ जो का higher education आएगा, तो आपका retirement का time आएगा, तो आपके पास एक wealth होगी, हमने इसको अलड़ी एक video बनाया है, create wealth in monthly EMI, Amir कैसे बने, अब YouTube के सर्च करेंगे, Amit Paliwal mutual fund link में ने या सामने दिया, description में भी मिल जाएगा, तो आपको easily समझ में आदे हैं, कैसे mutual fund से level का wealth बनाया, again, में common ideal allocation पर फिर से आ गया, we recommend people, split up your money into three parts, जो भी आप बचाते हैं, तीन हिस्से कीजिए, 33% से insurance करी दिये, 33% से short term need and emergency की provisioning कीजिए, बिना lock-in वाले product खरी दिये, बिना risk, बिना lock-in, और 33% से आप, share market, mutual fund, real estate में डालिए, और अपने financial advisor से consult कीजिए, मैंने सिरफ आपको basic idea द कोई व्यक्ति हैं, 40% से डाले, कोई व्यक्ति यहाँ पर 25% से डाले, आपका advisor आपको बताएगा, हमने सरफ एक basic calculation रखी है, ये वीडियो हमने सरफ training or education purpose से बनाया है, हम किसी भी company के product पर हैं, हम किसी भी company के product पर हैं, हम कोई endorsement नहीं कर रहे है, mutual fund investment आप subject to market risk, इंच और हो कीजिए, share कीजिए, like कीजिए, subscribe कीजिए, आपको investment से जुड़ी कोई जानकारी चाहिए, तो अपने financial advisor को contact कीजिए, यह वो व्यक्ति जिसने आपको video forward किया है, उन से बात कीजिए, अगर आप advisor और को corporate training कराना चाहते हैं, हम इस तरा के subject पे corporate training देते हैं, financial planning, portfolio management, risk management, insurance, investment, mutual fund, तो आप हमें contact कर सकते हैं, आज की video में इतना ही, thank you very much sir, amit, bye